नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में आज बात करेंगे एक ऐसे शख्स की जिसको जान जानते जिनको किन्हीं किसी परिचय की ज़रूरत नहीं है, जिनको हम और आप सब लोग जानते हैं। अगर उनको कोई इंसान नहीं जानता भी रहा होगा तो वो उस इंसान को उस वक्त सब लोग जान गए होंगे जब देश में राम मंदिर जैसे फैसले आए। हम बात कर रहे हैं पूर्व जस्टिस रंजन गोगोई जी के बारे में, जिन्होंने Rajya Sabha में जो है आज शपथ ले ली और उन्हें जो है राष्ट्रपति ने उन्हें ऑफर दिया था। जैसे ही राष्ट्रपति दे, दे, देश के राष्ट्रपति ने उन्हें जैसे ही ऑफर दिया तो लोग तरह तरह के सवाल उठाने लगे, लेकिन आज वो शपथ ले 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 लिए। लेकिन उसके बाद जिस तरह के उन पे सवाल आए हैं जस्टिस रंजन गोगोई पे, ये उनके लिए एक बहुत बड़ी चुनौती। अब इन तमाम सवालों के जवाब वो किस तरह से देते हैं ये तो बाद में देखा जाएगा, लेकिन उससे पहले कांग्रेस के एक नेता, वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल ने जो सवाल किए हैं, ये एक ऐसे सवाल हैं जो सब लोगों को हिलाकर रखने वाले हैं, खास करके भारतीय जनता पार्टी को, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जब से सत्ता में आई है और उन्होंने उनके घोषणा पत्र में जिस तरह के मुद्दे रहे हैं और जिन मुद्दों पे उन्होंने काम किया है, अब उसको लेकर सवाल है। और ये किस तरह से, वो हम आपको एक एक कर पहले समझाने की कोशिश करते हैं। कपिल सिब्बल के जो सबसे पहले सवाल थे वो ये थे कि आपने अपने मुद्दों पे ही अपना निर्णय कैसे ले लिया। और उनके सवाल क्यों आए? क्योंकि जब से उन्हें Rajya Sabha में भेजने के लिए उन्हें कहा गया। दूसरा सवाल उनको ये कहा गया कि आप राफेल में क्लीन चिट कैसे दे दिए। यही जस्टिस थे रंजन गोगोई जिन्होंने राफेल जैसा मुद्दा था जिनको उन्होंने क्लीन चिट दे दिया। अब तीसरा एक सबसे अहम सवाल कपिल सिब्बल ने पूछा और वो ये है कि आखिर आपने सीबीआई के निदेशकों को क्यों हटा दिया। ये भी एक अहम सवाल था और उस टाइम बहुत सारे जो है बहुत सारा हंगामा भी हुआ था। और उन्होंने एक आखिर में एक सवाल पूछा जो सबसे खतरनाक, हालांकि रंजन गोगोई पे सेक्सुअल हरासमेंट का भी आरोप लगा था और इसीलिए उन्होंने कहा कि आपने अपने आरोप को खुद आपने कैसे क्लीन चिट दे दिया। अब देखना ये होगा कि कांग्रेस के जो ये वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल हैं, जो वकील भी हैं, कि आखिर उन्होंने जो सवाल किए हैं, क्या इन सवालों के जवाब रंजन गोगोई जी के पास हैं और उन रंजन गोगोई जी इन सवालों के जवाब वो किस माध्यम से देते हैं, ये भी देखना होगा। अब उन्होंने हालांकि कल ये कहा जाता कि कल कहा जा रहा था कि अगर वो शपथ ग्रहण लेते हैं तो उसके बाद वो मीडिया से बात करेंगे, हालांकि उन्होंने बातचीत नहीं किया है। अब देखना होगा कि रंजन गोगोई आखिर इन तमाम चुनौतियों से, इन तमाम सवालों से अपने आप को कैसे बचाते हैं और इसमें भारतीय जनता पार्टी आखिर कैसे रंजन गोगोई का सपोर्ट करती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी खास करके मोदी सरकार ने जिन मुद्दों को हटाया, धारा 370, राम मंदिर का फैसला, तीन तलाक और भी बहुत सारे ऐसे मुद्दे, आज जिसमें सबसे अहम फैसला रहा राम मंदिर का फैसला आने के बाद अब रंजन गोगोई पूरी तरह से घिर गए हैं कि इन सवालों में, हालांकि उन्हीं की बेंच ने राम मंदिर का फैसला दिया था। एक ये ऐसा फैसला था, ऐतिहासिक फैसला था, जिसको हिंदुस्तान की पूरी आवाम ने ही नहीं, नहीं पूरी दुनिया ने एक्सेप्ट किया, कहा कि ऐसा फैसला इतिहास में पहली बार आया है और ये एक बहुत बड़ा मुद्दा भी था। और सब लोग इसलिए भी खुश हुए कि अब ज़िंदगी में हिंदू मुस्लिम नहीं होगा। अब देखना होगा कि रंजन गोगोई किस तरह से अपने इन सवालों से बचते हैं और इन सवालों के क्या जवाब देते हैं। तो फिलहाल के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहें SPN9news। नमस्कार।